Babusa Ka Chakravyuh Chapter 05. 5। सुबह धुंध भरा मौसम था। मध्यम ठंडी हवा के झोंके चल रहे थे। सर्दी इतनी ज़बरदस्त थी कि दो कदम चलना भी मुहाल हो रहा था। गर्म कपड़े भी ज़्यादा साथ न दे रहे थे। पहाड़ के बाहर शायद ही कोई ऐसा नज़र आ रहा था जिसे आवश्यक काम के लिए बाहर आना पड़ा था। हर तरफ मौजूद बर्फ़ की वजह से तीखी ठंडक जैसे शरीर को चीरती भीतर तक घुसी जा रही थी। दिन का उजाला फैले कुछ वक्त बीत चुका था। तभी पोपा का दरवाज़ा खुला और फिर सीढ़ियाँ खुलती ज़मीन से आ लगी। दरवाजे पर किलोरा दिखा जो कि एक तरफ हट गया, फिर सोमात नीचे उतरता दिखा जो कि हमेशा की तरह चुस्त नज़र आ रहा था। सीढ़ियाँ उतरकर सामने पहाड़ के मुहाने की तरफ बढ़ गया। सीढ़ियाँ वापस सिमटती चली गईं और दरवाज़ा बंद हो गया। इस बुरी सर्दी का असर सोमात पर ज़रा भी नहीं था। सोमात पहाड़ के भीतर प्रवेश कर गया। लोग काम करते दिख रहे थे। रानी ताशा के दो आदमी भी दिखे जो पहरे के तौर पर वहाँ टहल रहे थे। सोमात आराम से कदम उठाता आगे बढ़ता चला गया। पहाड़ के भीतर की जगह गर्म थी, बहुत कम सर्दी थी भीतर। सोमात अभी मूर्ति वाले हॉल में पहुंचा ही था कि उसके कानों में शू की आवाज़ सुनाई दी। उस आवाज़ की वजह जानने के लिए सोमात ने गर्दन घुमानी चाहिए कि तभी लोहे की कुछ भारी चौकोर पत्ती उसकी गर्दन काटती चली गई। सोमात के कदम वहीं रुक गए, परंतु पत्ती पूरी गर्दन न काट सकी और टक की आवाज़ के साथ वो थम गई। उसी पल सोमात की आंखें जैसे उलट गई हों। अब आंखों की जगह वहाँ सफ़ेद, सिर्फ सफ़ेद परत दिखने लगी और वो भयानक दिखने लगा। ये क्या हो गया? किसने किया? डोबी बस्ती वालों की आवाज़ें सुनाई देने लगी। सब कुछ फासला रखकर वहाँ इकट्ठे होने लगे। रानी ताशा के वे आदमी भी आ गए जो डोबू बस्ती के लोगों पर नज़र रखे हुए थे। ओह, ये किसने कर दिया? हमने तो इनसे हथियार ले लिए थे, दूसरा बोला। सोमात, पहले वाले ने पुकारा, तुम ठीक हो कि नहीं? परंतु सोमात तो जैसे अपने में व्यस्त था। उसका शरीर इधर उधर डोल रहा था हौले हौले, लेकिन गिरने वाली कोई बात नहीं दिख रही थी। लोगों की आवाज़ें अभी भी उठ रही थीं। उस भीड़ में अगोमा और सोलाम भी आ खड़े हुए थे। दोनों की नज़रें मिली जहाँ एक ही सवाल था कि गर्दन पूरी क्यों नहीं कटी। तभी सोमात का हाथ उठा और गर्दन में फंसी लोहे की पत्ती को खींचने लगा। देखते ही देखते वो गर्दन से आज़ाद होकर सोमात के हाथों में दिखी। उसने उसे नीचे फेंक दिया। फिर दोनों हाथों से सिर को थामा और गर्दन को पहले की तरह सेट बिठाने लगा। दो मिनट की मेहनत के बाद उसने गर्दन को वापस ठीक से सेट किया और सिर पर हाथ से दवा बढ़ाकर उसे रोके रखा। धीरे धीरे वक्त बीतने लगा। वहाँ खड़े सब लोग हैरत से सोमात को देख रहे थे। वो नहीं जानते थे कि ये तारों और धातु का बना इंसान है। वो हैरान थे कि गर्दन से खून नहीं निकला। वो हैरान थे कि आधी से ज़्यादा गर्दन कट जाने के बाद भी वो शांत खड़ा अपने हाथों से काम ले रहा है। उनके चेहरे उनकी हैरत को दर्शा रहे थे।
ये क्या कर रहा है? अगोमा ने दबे स्वर में सोलाम से पूछा। मैं नहीं जानता, सोलाम ने शब्दों को चबाते हुए कहा। इसकी गर्दन कटकर अलग क्यों नहीं हुई? शायद हथियार फेंकने की रफ्तार कम हो गई। तो दूसरा हथियार क्यों नहीं फेंका गया? कई मिनट बीत गए। सोमात एक हाथ गर्दन पर रखे दूसरे से सिर दबाए स्थिर खड़ा रहा। धीरे धीरे सोमात की उल्टी आंखें जैसे वापस होने लगी। इस पूरी प्रक्रिया को दस मिनट लगे और सोमात की आंखें पहले की तरह स्वस्थ दिखने लगी। उसने सिर और गर्दन से हाथ हटा लिया और मुस्कुराकर हर तरफ देखने लगा। गर्दन पहले की तरह सामान्य हो चुकी थी। क्या हुआ सोमात? रानी ताशा का एक आदमी पास आकर बोला, तुम पर जानलेवा वार किया गया। हाँ, किसने? इन्हीं में से किसी ने। यह पता लगाना कठिन है कि किसने ऐसा किया। सोमात की निगाह अगोमा पर जा टिकी। वो आगे बढ़ा और अगोमा के पास पहुंचकर बोला, तुम्हें पता होगा कि किसने मुझे मारने की चेष्टा की। मुझे नहीं पता, मैं तो बिजली वाले कमरे में व्यस्त था कि शोर सुनकर इधर आ गया। अगोमा क्या उठा। कोई बात नहीं, जिसने भी ऐसा किया उसे कहना कि दोबारा कोशिश करे। तो तुम्हारी तो गर्दन कट गई थी। सोलाम अजीब से स्वर में क्या उठा। तो फिर ठीक कैसे हो गई? सोमात ने अगोमा से पूछा। बबूसा कहाँ है? उधर कमरे में। अगोना अगोमा ने आगे की तरफ इशारा किया। मुझे वहाँ ले चलो। अगोमा सोमात को उस कमरे के बाहर छोड़ गया जहाँ बबूसा था। सोमात ने भीतर प्रवेश किया और ठिठक कर सबको देखा। चेहरे पर मुस्कान थी। बबूसा की निगाह सोमात के चेहरे पर टिक गई। धरा कंबल ओढ़े लेटी थी कि सोमात के भीतर प्रवेश करते हुए उसने कंबल में से थोड़ा सा मुंह बाहर निकाला और चमक भरी निगाहों से सोमात को देखने लगी थी। जगमोहन, नगीना और मोना चौधरी की नज़रें मिली। सोमात बबूसा के पास पहुंचकर बोला, मैं जानता था कि तुम मुझे ख़त्म करने की कोशिश ज़रूर करोगे। मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया। बबूसा क्या उठा। अभी मेरी गर्दन काटने की कोशिश की गई, पर तुम्हारी गर्दन तो ठीक है। तुम जानते हो कि मेरे शरीर के भीतर महापंडित ने ऐसा सिस्टम रखा है कि टूट फूट की फ़ौरन रिपेयर हो जाती है। सोमात ने शांत स्वर में कहा, तुम ज़रूर सफल हो गए होते अगर मेरा गला काटने को लेकर महापंडित ने गले में रोक ना रखी होती। तुम तो मुझसे ऐसे कह रहे हो जैसे पूरा भरोसा हो कि ये काम मेरे इशारे पर हुआ। तुम्हारे ही इशारे पर हुआ हमला। यकीन कैसे है तुम्हें? बबूसा उठ खड़ा हुआ, क्योंकि अभी तक रानी ताशा के किसी आदमी पर हमला नहीं किया गया, सिर्फ मेरे पर ही हमला हुआ। मुझे यकीन दिलाने के लिए यही बहुत है कि ये काम तुम्हारा है। सोमात का स्वर सामान्य था। जो भी तुम मुझे जो भी हो तुम मुझे कुछ नहीं कह सकते, बबूसा बोला। क्यों? राजा देव नहीं चाहते कि बबूसा का बुरा हो। इसका यह मतलब तो नहीं कि तुम मुझ पर हमला करने लगो या कराने लगो। सोमात का स्वर सख्त हुआ। तुम्हें वहम है, मैंने ऐसा कुछ नहीं कराया। मैं जानता हूँ तुम इतने में ही बस नहीं करोगे, तुम अपनी कोशिश जारी रखोगे। बबूसा और सोमात की नज़रें मिली। मैं तुम्हें पसंद नहीं करता सोमात, बबूसा ने कठोर स्वर में कहा। मैं भी तुम्हें पसंद नहीं करता, सोमात ने शांत स्वर में कहा। यह मत सोचते रहना कि राजा देव तुम्हारी मौत नहीं देखना चाहते तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। मैं राजा देव का हुक्म नहीं मानता। तुम भी अपनी कोशिश कर लेना। मारे जाओगे, तुम मेरा कुछ नहीं कर सकते। मेरे रास्ते में आना तुम्हारे लिए ठीक नहीं होगा। मैं ये बात भी जानता हूँ कि रानी ताशा और राजा देव का मिल जाना तुम्हें रास नहीं आ रहा, परंतु मैं तुम्हें आखिरी बार सतर्क कर रहा हूँ कि मेरे से मुकाबला करने की मत सोचो, वरना तुम्हारे मर जाने का राजा देव को दुख होगा। मैं तुम्हें छोड़ने वाला नहीं। सोमात ने सिर हिलाया, बबूसा को देखते पलट कर बाहर निकल गया। तो ये बच गया? नगीना क्या उठी। हाँ, बबूसा बोला, परंतु ये।
तभी सोलाम ने भीतर प्रवेश करते हुए कहा, हमारे योद्धा ने हथियार फेंककर सोमात की गर्दन काटने की भरपूर चेष्टा की। आंधी, आधी से ज़्यादा कट गई, परंतु उसके गले में कोई रोक लगी है, जिस वजह से उसकी गर्दन नहीं कट सकती। बबूसा ने गंभीर स्वर में कहा यह बात तुमने पहले क्यों नहीं बताई बबूसा? मैं भी नहीं जानता था। अब हमें कुछ नया सोचना होगा कि सोमात को ख़त्म किया जा सके, मोना चौधरी ने कहा। मुझे तो ये काम आसान नहीं लगता। जगमोहन के चेहरे पर गंभीरता दिख रही थी। तुम इस बारे में कुछ सोचकर मुझे बताओ सोलम, बबूसा ने सख्त स्वर में कहा। सोलम बाहर निकल गया। बबूसा की निगाह धरा की तरफ़ उठी। कंबल से झाँकते धरा के चेहरे को देखा, दोनों की आँखें मिली। धरा मुस्कुराई तो निचला होठ टेढ़ा दिखने लगा। बबूसा के होंठ पिच गए। वो बाहर निकलता चला गया। बबूसा ने दृढ़ इरादा कर लिया था कि रानी ताशा और राजा देव को धरा के बारे में सब कुछ बता देना है कि उसका असली रूप कुछ और है। बबूसा के जाते ही धरा ने हाथ के इशारे से सोमारा को पास बुलाया। क्या है? पास पहुंचकर सोमारा बोली, बैठ तो। धरा ने फर्श पर हाथ मारकर कहा। सोमारा बैठ गई। कहाँ गया है बबूसा? यहीं है, जाना कहाँ है? सोमारा तीखे स्वर में क्या उठी। वो पोपा में गया है, राजा देव और रानी ताशा को मेरे बारे में बताने। धरा मुस्कुराई, होंठ टेढ़ा हो गया। तो मुझे क्यों बता? बबूसा किसी को कुछ नहीं बता सकेगा। धरा के चेहरे पर शैतानी भाव नज़र आने लगे। वो बताएगा तुम्हारे बारे में। मेरी ताकतें उसे रोक देंगी। बबूसा को रोकना आसान नहीं। नादान, मेरी ताकतों को तू नहीं जानती। वो बबूसा को चकरा कर रख देंगी। क्या मतलब है तेरा? सोमारा की आँखें सिकुड़ी। समझ कर भी ना समझ बन रही है। सब कुछ तो बता दिया तुझे। तेरी ताकतें हैं कहाँ? मेरे आसपास, तुम सबके करीब। सब सुनती हैं वो और मेरी बेहतरी के लिए काम करती हैं। वो मुझे हर हाल में सदूर पहुँचा देना चाहती है। वो पूरे रास्ते में कोई रुकावट नहीं आने देंगी। मैं तेरी ताकतों को देखना चाहती हूँ। वक्त पूरा होने ही वाला, उसके बाद तू मेरी ताकतों की मौजूदगी का एहसास पा सकेगी। किस वक्त की बात कर रही है तू? सदूर पहुँच कर तुझे सब बता दूँगी, तब तो मेरे बारे में सब जान जाएँगे। धरा मुस्कुराई तो निचला होठ टेढ़ा हो गया। तेरी ताकतें तेरे पास है तो सब कुछ बताने में डरती क्यों है तू? मेरी ताकतों ने बताया कि सदूर पहुँचने तक मुझे चुप रहना है। मैंने तो तेरे को ये कहने के लिए बुलाया था कि बबूसा किसी को भी मेरे बारे में बता नहीं पाएगा। ये तो उस जादूगरनी ने बबूसा के सामने मेरी ताकतों वाली बात खोल दी, नहीं तो मैं पहले की तरह सामान्य ढंग से सदूर तक भी पहुँच जाती। महापंडित को भी पता है कि तेरा सदूर पर आना ठीक नहीं, सोमारा क्या उठी। धरा हँसी, निचला होठ टेढ़ा हो गया। वो शैतान की तरह दिखने लगी। महापंडित की बात मत कर। क्यों? वो अपनी शक्तियों का इस्तेमाल मेरे पर नहीं कर सकेगा। वो मेरा मुकाबला नहीं कर सकता। महापंडित का मुकाबला तू नहीं कर सकेगी। महापंडित मेरे सामने फुस है। धरा ने हवा में हाथ लहराया। वो बेबस हो जाएगा। तू जानती है महापंडित को? मैं उसे बहुत ज़्यादा जानती हूँ, पर वो मुझे ठीक से नहीं जानता। अब जान लेगा। तू आधी अधूरी बातें करती है, साफ़ बात क्यों नहीं करती? वो भी करूँगी, सदूर तो पहुँच लेने दे। धरा हँसी।
सोमारा धरा को देखती रही, फिर क्या उठी। तू अपने को बहुत समझ रही है, पता नहीं कौन है तू, पर सदूर पर तेरी एक ना चलेगी। कहते हुए सोमारा उठ गई। वहाँ अब राजा देव भी हैं, तूने कुछ किया तो तेरे को गृह से बाहर फेंक देंगे। धरा हंस पड़ी। सोमारा वापस अपनी जगह पर जा बैठी। उखड़ी निगाहों से धरा को देखा, उसी पर नगीना और मोना चौधरी उठी और सोमारा के पास पहुंचकर उसके पास बैठ गई। सोमारा ने दोनों को देखा। क्या बात है सोमारा? नगीना बोली। धरा के साथ तुम्हारी और बबूसा की कुछ खास बातें हो रही हैं कल से? हाँ सोमारा गंभीर हो उठी। बात ही कुछ ऐसी है। मुझे बता क्या बात है? सोमारा ने धरा की तरफ़ देखा। धरा इधर ही देख रही थी। नज़रें मिलते ही वो मुस्कुराई तो निचला और टेढ़ा हो गया। धरा वैसी नहीं है जैसी तुम लोग उसे जानते हो। वो एकाएक सोमारा की बात बदलती चली गई। वो बहुत अच्छी है। वो कहती है, देवराज चौहान नगीना का पति है। रानी ताशा को उस पर कोई हक नहीं। नगीना के साथ नाइंसाफ़ी हो रही। और उधर कंबल ओढ़े चेहरा बाहर रखे धरा के चेहरे की मुस्कान शैतानी उठी थी। निचला होठ टेढ़ा होकर मुस्कान का साथ दे रहा था। उसकी नज़रें सोमारा के कहते होठों पर टिक चुकी थी। बबूसा ने रानी ताशा के आदमी से कहा, किलोरा से कहो बबूसा पोपा में आना चाहता है। उस व्यक्ति के हाथ में दबे यंत्र से संपर्क बनाकर ये बात किलोरा से कही। किलोरा दरवाज़ा खोल रहा है तुम्हारे लिए। उस व्यक्ति ने यंत्र यंत्र बंद करते हुए कहा, सोमात पर जानलेवा हमला किसने किया था? मैंने नहीं देखा। बबूसा मुस्कुरा पड़ा। उसका आधे से ज़्यादा गला कट गया था। वो दिल दहला देने वाला नज़ारा था। बबूसा ने कुछ नहीं कहा और बाहर बाहर की तरफ़ बढ़ गया। बाहर निकलते ही सर्दी का तीव्र एहसास हुआ। शरीर पर गर्म कपड़े भी नहीं पहन रखे थे। वो जब से डोबू जाती में वापस आया था, तभी से धरा के नए हालातों में उलझ गया था। एक मिनट भी चैन का नहीं मिला था। उसने सामने खड़े पोपा पर निगाह मारी। पोपा पर बर्फ़ पड़ी हुई थी। ओस की बूंदें लकीरें बनाती पोपा से नीचे की तरफ़ आई पड़ी थी। बबूसा हर तरफ़ नज़रें घुमा रहा था, परंतु उसका पूरा ध्यान धरा के ख्यालों पर था। धरा के बारे में हम भी ज़्यादा बताने से कतरा रही थी। शायद उसे चुप रहने में भी भला दिख रहा था। वो जानता था कि हम भी जो करेगी उसके फ़ायदे के लिए करेगी। इधर धरा कह रही थी कि सदूर पर पहुँचने के बाद ही वो अपने बारे में कुछ कहेगी। परंतु बबूसा का पूरा विश्वास था कि आने वाले वक्त में धरा उनके लिए कोई मुसीबत खड़ी करेगी। महापंडित भी धरा के बारे में बता चुका है कि वो लड़की सदूर पर पहुंचकर कुछ अच्छा नहीं करने वाली। वो सदूर की है और अब वापस आ रही है। महापंडित से उसकी कल बात हुई थी। शायद अब तक महापंडित को धरा के बारे में कुछ नया मालूम हो गया उससे फिर बात करनी चाहिए। तभी पोपा का दरवाज़ा खुला और किलोरा वहाँ खड़ा दिखा। किलोरा ने बबूसा को देखा, आसपास देखा कि उसी पर सीढ़ियाँ खुलती नज़र आईं और ज़मीन से आकर लग गई। बबूसा सीढ़ियाँ चढ़कर पोपा के भीतर जा पहुँचा। कैसे हो किलोरा? ठीक हूँ। किलोरा पास ही लगे बटनों को दबाता क्या उठा। अब तो मेरे आने पर तुम्हें दरवाज़ा खोलने के लिए किसी से इजाज़त नहीं लेनी पड़ती, बबूसा मुस्कुराया। उसी पल सीढ़ियाँ सिमट आई और दरवाज़ा बंद होता चला गया। किलो किलोरा पलटा और गहरी निगाहों से बबूसा को देखता क्या उठा। सोमात पर तुमने हमला कराया? ओह तो खबर यहाँ तक आ गई। तुमसे किसने कहा कि मैंने हमला कराया? सोमात ने, वो यही है। तो मैं पूरा भरोसा है कि सोमात का दिमाग सही है। मुझे तो वो ठीक नहीं लगता। वो पूरी तरह ठीक है, किलोरा बोला। उससे मत उलझो, तुम उसका मुकाबला नहीं कर सकते, वो तुम्हें मार देगा। वो मुझे मारने की कोशिश कर चुका है। रानी ताशा वहाँ ना पहुँच जाती तो वो मुझे मार ही देता। तब भी सोमा से उलझने का इरादा रखते हो? हाँ।
वो तुम पर भारी पड़ेगा, तुम्हारी जान ले लेगा। किलोरा के चेहरे पर गंभीरता थी। सोमात ने बचकाना हरकत की जो तुमसे मेरी शिकायत लगाई। बबूसा मुस्कुरा पड़ा। उसने मुझसे नहीं, रानी ताशा से कहा था और रानी ताशा ने यह बात राजा देव से कही, जब वो चालक कक्ष में मौजूद थे और मैं भी पास में ही था। किलोरा ने बात स्पष्ट करते हुए कहा हम्म बबूसा ने सिर हिलाया। तुम सोमात की तरफ़ हो या मेरी? किसी की भी तरफ़ नहीं। किसी से उलझने या किसी की साइड लेना मेरा काम नहीं है। राजा देव कहाँ है? चालक कक्ष में। मैं अभी राजा देव के पास जाऊँगा, परंतु मुझे महापंडित से बात करनी है। कहने के साथ ही बबूसा आगे बढ़ गया। मैं सोमात को छोड़ने वाला नहीं, वरना वो अक्सर मेरे रास्ते में आता रहेगा। उसे सबक सिखाना ज़रूरी है। बबूसा बड़बड़ा उठा। बबूसा स्क्रीन वाले गोल कमरे में पहुँचा। वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। बबूसा ने हेडफोन जैसा यंत्र कानों पर लगाया और बटनों लीवरों से छेड़छाड़ करने लगा। स्क्रीन रोशन हो उठी। वो महापंडित से संपर्क बनाने की चेष्टा में था और लगातार कोशिश करते रहने के बाद पंद्रह मिनट लगे संपर्क बनाने में। स्क्रीन पर महापंडित का चेहरा दिखने लगा। मैं कब से तुम्हारे साथ संपर्क बनाने की चेष्टा में था? बबूसा बोला। मैं दूर था। मेरी मशीन ने मुझे पुकार पुकार कर बुलाया। आने में वक्त लग गया। लड़की के बारे में नया कुछ? तुमने कहा था कि धरा को साथ ना लाऊं, ऐसी कुछ कोशिश करूँ। परंतु जादूगरनी कहती है कि मैं ऐसा कुछ भी ना करूँ, वरना वो मुझे नुकसान पहुँचा देगी, बबूसा ने गंभीर स्वर में कहा। ऐसा ही कुछ मेरी मशीनों ने मुझे संकेत दिया है कि वो लड़की सदूर पर पहुँच जाएगी। मतलब कि उसे रोका नहीं जा सकता। व्यर्थ होगा उसे रोकना। तुम्हें धरा के बारे में मशीनों ने कोई नई जानकारी दी? बबूसा ने कहा। मशीनें कोशिशों में लगी हैं। वो खुद तकलीफ़ में है, क्योंकि इस बारे में कोई जानकारी नहीं पा रही कि वो लड़की कौन है। परंतु एक मशीन का कहना है कि जब वो लड़की सदूर पर पहुंचेगी तो तभी उसके बारे में जानकारी मिलनी शुरू होगी। तुम्हारी मशीनें इस तरह असफल क्यों हो रही हैं महापंडित? मशीनों का कहना है कि वो अपने प्रश्न के जवाब के करीब पहुँचने को होती हैं तो जाने कौन उन्हें आगे बढ़ने से रोक देता है। उनका कहना है कि कुछ ताकतें उनका रास्ता रोक रही हैं। धरा कहती है कि उसके पास ताकतें हैं, सदूर पर भी उनकी, उसकी ताकतें मौजूद हैं। वो मुझे सच कहती लग रही है बबूसा तो तुम धरा से हार मानने वाले हो। उसकी ताकतें अपना काम पूरा कर रही हैं, परंतु तुम्हारी मशीनें सफल नहीं हो रही। वो लड़की ज़रूर कोई खास है। खास से मतलब ताकतवर। वो सदूर पहुँच सके, इसके बारे में सदूर पर मौजूद उसकी ताकतों ने अपना काम शुरू कर दिया था। रानी ताशा के हाथों राजा देव को ग्रह से बाहर फेंकवा दिया था, ताकि जब राजा देव की वापसी हो तो वो भी सदूर पर पहुँच सके। और तुम्हारी मशीन एक छोटी सी बात का जवाब नहीं पा सके कि धरा की हकीकत क्या है, बाबूसा ने गंभीर स्वर में कहा। मैं खुद नहीं समझ पा रहा कि यह सब क्यों हो रहा है। मेरे साथ मेरी मशीनें इस बात को जानने की कोशिश में बराबर लगी हुई हैं कि उस लड़की की असलियत क्या है। इस बारे में मालूम होते ही मैं तुम्हें बताऊँगा बबूसा। महापंडित से बात करके बबूसा उस कमरे से निकला और पोपा के रास्तों पर आगे बढ़ गया। चेहरे पर गंभीरता, व्याकुलता की छाप थी। रह रहकर उसके होंठ शक्ति से भिज जाते थे। रास्ते में दो तीन लोग मिले, वो खुश होकर बबूसा से मिले, परंतु बबूसा सिर हिलाकर आगे बढ़ता, चालक कक्ष की तरफ़ बढ़ता रहा। पोपा का जर्रा जर्रा उसका पहचाना हुआ था। पोपा बनाते समय पूरे वक्त वो राजादेव यानी देवराज चौहान और जबरा के साथ था। पोपा बना, सॉरी, पोपा को तैयार करने में उसने भी बराबर का हाथ लगाया था। यहाँ के रास्ते, यहाँ की ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जिसे उसका पता ना हो। पोपा उसके घर की तरह था, जिसका कि रहने वालों को सब पता होता है। बबूसा के दिमाग में इस वक्त खलबली मची हुई थी। उसकी नज़रों में इस वक्त सबसे ज़रूरी काम राजा देव को धरा के बारे में बताना था।
उसे पूरा भरोसा था कि राजा देव अवश्य धरा का कोई इंतज़ाम करेंगे। धरा से छुटकारा मिल जाएगा। ऐसी बातों का हल निकालने में राजा देव का दिमाग बहुत काम करता था। एकाएक बबूसा मुस्कुरा पड़ा। ये सोचकर कि सदूर पर वो फिर राजा देव के साथ जीवन व्यतीत करेगा, राजा देव की सेवा में लग जाएगा। सब कुछ अच्छे से चलने लगेगा। तभी उसके ख्याल धरा की तरफ़ मुड़ गए कि इस वक्त तो इस समस्या का हल निकालना है। बार बार उसे धड़ा के, धरा के टेढ़े होंठ वाली मुस्कान याद आ रही थी। कभी कभी तो वो बहुत खतरनाक लगती है, बबूसा बड़बड़ा उठा। पहले वो कितनी मासूम लगा करती थी। तब मुझे क्या पता था कि मेरे साथ रहकर वो अपना ही कोई खेल खेल रही है। बबूसा अपनी ही सोचों में उलझा गैलरी के रास्ते को तय करके बाईं तरफ़ मुड़ता गया। वो परेशान भी लग रहा था और तनाव में भी था। सोमाज से ज़्यादा उसे धरा की समस्या दिख रही थी। राजा देव को इस बारे में बताना ज़रूरी हो गया था। राजा देव ही धरा के बारे में कोई रास्ता निकालेंगे। ये रास्ता खत्म होते ही आगे चार सीढ़ियाँ आई जिन्हें चढ़कर वो सीधे वाले रास्ते में आगे बढ़ गया। दाएँ बाएँ और तिरछी तरफ़ भी एक रास्ता पा रहा था। रास्ते में यथा कथा कोई दिख जाता है, परंतु इधर का रास्ता सुनसान जैसे ही लगता था, क्योंकि इस तरफ़ पोपा का पिछला हिस्सा था और सामान्य लोगों का इस तरफ़ आना कमी होता था। चुप्पी का वातावरण हर तरफ़ व्याप्त था। आगे के मोड़ से मुड़ते ही बबूसा रुकता चला गया। सामने से सोमात आ रहा था। सोमात भी करीब आकर ठिठक गया। बबूसा शांत भाव में मुस्कुरा कर कह उठा तो तुम मेरी शिकायत लगा रहे हो रानी ताशा से? बच्चे जैसी बात है। मैं अपने लिए रास्ता तैयार कर रहा हूँ, सोमात सामान्य स्वर में बोला। कैसा रास्ता? तुम्हें ख़त्म करने का। सबसे कहना ज़रूरी है कि तुमने मुझे मारने की चेष्टा की, ताकि जब मैं तुम्हें मारूँ तो मैं सच्चा लगूँ। मैंने कह दिया कि अगर तुमने दोबारा ऐसा किया तो मैं तुम्हें मार दूँगा। रानी ताशा से कहा। राजा देव से भी कहा है। राजा देव ने तुम्हारी बात पसंद नहीं की होगी। उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। राजा देव मुझे स्वयं बरतने और तुम्हें समझाने को कह रहे थे, सोमात बोला। तो तुम अपने को मुझसे ज़्यादा ताकतवर समझते हो। मैं हूँ, यह भूल है तुम्हारी, बबूसा मुस्कुरा रहा था। मैं तुम्हें ख़त्म करने वाला हूँ। नहीं कर सकते। बहुत जल्द तुम्हारी बात का जवाब मिल जाएगा। मैं तुम्हारे लिए एक चक्रव्यूह की तैयारी कर रहा हूँ। मनी मन मुझे पूरा यकीन है कि तुम उस चक्रव्यूह से नहीं बच सकते। अपने को बचा सको तो बचा लेना। मुझे मारने में तुम कभी भी सफल नहीं हो सकते। सोमात का सर शांत था। ये तो आने वाला वक्त बताएगा। तुम मुझे इसलिए मारना चाहते हो कि उस दिन मैं तुम्हें मारने जा रहा था। सोमात मुस्कुरा पड़ा। बबूसा कुछ पल सोमात को देखता रहा, फिर क्या उठा। गलती महापंडित की है कि उसने तुम्हें अथाह ताकतें दे दी और मेरा जन्म कराते समय मुझमें राजा देव के सारे गुण दिए। राजा देव की ताकत, राजा देव का दिमाग, सब कुछ उन जैसा ही है। राजा देव में ये खासियत रही है कि वो कभी भी हार नहीं मानते। तो मैं कैसे तुमसे हार मान सकता हूँ? मुझसे झगड़ा लेकर तुमने गलत कर दिया। तो मैं इस बात का ज़रा भी डर नहीं कि तुम मारे जाओगे मेरे हाथों। तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकोगे, क्योंकि मेरे चक्रव्यूह को तुम भेद नहीं सकोगे। फंस कर रह जाओगे। बबूसा ने सिर हिलाकर कहा, अगर तुम बच गए तो मैं हार मान लूँगा। सोमात शांत निगाहों से बबूसा को देखने के बाद बोला, बहुत भरोसा है अपने चक्रव्यूह पर, जो मुझे पहले ही बता दिया कि तुम क्या करने जा रहे हो, सोमात ने कहा। आने वाले वक्त में देखना कि क्या होता है। मैं तुम्हारे लिए हर वक्त सोचता रहता हूँ। बबूसा ने कहा और सोमात की बगल से होते हुए आगे बढ़ गया। चेहरे पर शांत भाव थे। पलट कर एक बार भी सोमात को नहीं देखा। वो रास्ता पार होते ही आगे सकरी गली जैसा रास्ता आया, जहाँ से एक बार में एक ही इंसान आगे जा सकता था, यानी कि कतार के रूप में आगे बढ़ा जा सकता था वहाँ से। वो करीब बारह कदम का रास्ता था जिसे पार करते ही बबूसा पोपा के पीछे वाली जगह पर पहुँच गया, जो कि खुली जगह थी। पंद्रह, करीब पंद्रह लोग वहाँ बैठ सकते थे। बबूसा ठिठका और उसकी गंभीर निगाह हर तरफ़ घूमने लगी। सब कुछ उसका जाना पहचाना था। छत धातु की बनी हुई थी, धातु में ही डिज़ाइन जैसा डाल रखा था। दीवारें कहीं प्लेन थी तो कहीं ज़रूरत के हिसाब से सामान लगाया हुआ था, जैसे कि खाने बने हुए थे। उन पर ढक्कन लगा था, एक तरफ़ वॉश बेसिन जैसा कुछ लगा था और उस पर टूटी के आकार का कुछ था और वहाँ से पानी भी आता था। बबूसा जानता था कि पोपा के ऊपरी बाहरी खोल में पानी भरा हुआ है। ऊपर खोल के नीचे धातु का एक और परत थी। दो परतों के बीच पानी भरने की जगह थी। इससे पोपा सफ़र के दौरान सूर्य की गर्मी से भी बचा रहता था और पानी की ज़रूरत भी पूरी हो जाती थी। बबूसा उन खानों को खोलकर देखने लगा। एक आधा को छोड़कर वो खाली थे। स्पष्ट था कि पोपा का यह हिस्सा कम इस्तेमाल होता था। बबूसा की निगाह साइड में खुलने वाले पोपा के दरवाजे पर जा टिकी। वो बंद था और पास में पीले बटनों वाली प्लेट लगी थी। आगे बढ़कर बबूसा उन पीले बटनों को खास क्रमवार के हिसाब से दबाने लगा। दबाने के चंद सेकंडों के बाद दरवाज़ा हिला और फिर बाहरी तरफ़ खुलता चला गया। ठंडी हवा का तीव्र झोंका भीतर आया। बाहर बर्फ़ की बिछी सफ़ेद चादर दिखने लगी। बबूसा चोच भरी, सोच भरी निगाहों से बाहर देखने लगा। तभी खुले दरवाजे के भीतर सीढ़ियाँ निकली और खुलती हुई ज़मीन से आ लगी। बबूसा ने पलट कर पोपा के भीतर निगाह मारी। खानों को जोड़ती रॉडों पर उसकी निगाह जा टिकी। आगे बढ़कर उसने रॉडों को हाथ से पकड़कर चेक किया। वो बेहद मजबूती से लगी हुई थी। इस बार कड़ा मुकाबला होगा सोमात, बबूसा बड़बड़ा उठा। फिर बबूसा वापस खुले दरवाजे पर ठिठका कि ठिठक कर रह गया। खुली सीढ़ियों के पास सोमात खड़ा ऊपर ही देख रहा था। दोनों की नज़रें मिली, बबूसा बरबस ही मुस्कुरा पड़ा। ये क्या कर रहे हो? सोमात ने पूछा। तुम मुझसे नहीं पूछ सकते कि मैं क्या कर रहा हूँ, बबूसा हौले से हंस पड़ा। सोमात उसे देखता रहा, फिर बोला, इस रास्ते को मैंने पहली बार देखा है। तुम पोपा को जानते ही कितना हो? महापंडित ने पोपा के बारे में जो जानकारी तुम में भर दी, वही तुम जानते हो, और महापंडित भी पोपा को ज़्यादा नहीं जानता। मैं तो राजा देव और जमरा के साथ पोपा के निर्माण में लगा रहा था। हम तीनों से ज़्यादा पोपा को और कोई नहीं जान सकता, बबूसा ने कहा। तुम मुझे क्या बताना चाहते हो ये कहकर? कुछ नहीं बताना चाहता, बबूसा ने कहा और नंबरों वाली प्लेट के बटनों को दबाने लगा। तुम्हारी ये हरकतें अजीब सी हैं, बाहर खड़ा सोमात बोला। तुम तभी बाहर फैली सीढ़ियाँ दरवाजे में असमटी और दरवाज़ा बंद होने लगा। बबूसा और सोमात एक दूसरे को देखते रहे कि दरवाज़ा बंद हो गया। बाहर से आती ठंडी हवा थम गई। बबूसा कई पलों तक बंद दरवाजे को देखता रहा, फिर रहस्य से भरी मुस्कान चेहरे पर नाच उठी।
बबूसा चालक कक्ष में पहुँचा जो कि पोपा के आगे की तरफ़ था। चालक कक्ष का नज़ारा ऐसा था जैसे कि उस जगह पर किसी ने ढेर सारा बिजली का सामान डालकर उसे जोरों से हिला दिया हो। हर तरफ़ तारें, स्विच, नॉब, पचासों लीवर, सुर्ख रंग का डैशबोर्ड और उस पर बहुत संख्या में स्विच। कुछ ऐसे लीवर भी थे जो कि स्टेयरिंग की तरह गोल गोल घुमाए जा सकते थे। सामने ऐसे कांच जैसे प्लास्टिक की विंड स्क्रीन थी कि कुछ टकरा जाने की स्थिति में वो टूटे ना। इस तरफ़ दो कुर्सियाँ थीं जो कि फर्श के साथ फिट थी। ऐसी और भी ढेरों चीज़ें थी जिन्हें बता पाना कठिन है। बाईं तरफ़ की दीवार में ढक्कन वाले छोटे छोटे खाने बने हुए थे, जिन पर नंबर प्लेट लगी थी। छत पर विंड स्क्रीन जैसा शीशा लगा था जो कि मध्यम साइज़ की खिड़की जैसा था और वहाँ से भी बाहर देखा जा सकता था। ये दस फुट चौड़ा, दस फुट लंबा कमरा था। डैशबोर्ड के एक तरफ़ छोटी छोटी कई स्क्रीनें लगी थी जो कि पोपा की यात्रा के वक्त पोपा के बाहर हर दिशा का नज़ारा दिखाती थी। इस वक्त चालक कक्ष में देवराज चौहान मौजूद था जो कि नीचे झुका डैशबोर्ड के नीचे की तारों में उलझा हुआ था कि आहट पाकर सिर घुमाया तो बबूसा को देखा। हाँ राजा देव, आपको पोपा के चालक कक्ष में देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। बबूसा खुशी से कह उठा। देवराज चौहान उठ खड़ा हुआ और मुस्कुराया। हम सबकी मेहनत सफल हुई बबूसा, पोपा बना लिया हमने। देवराज चौहान ने कहा, आपने और जमरा ने बहुत मेहनत की थी। तुमने और सौ से ज़्यादा लोगों ने पोपा बनाने में बहुत ज़्यादा सहयोग दिया था। पोपा बनाना आपका सपना था राजा देव। मैं बहुत खुश था जब आपने कहा था कि पोपा तैयार हो गया। उस रात आपने इसी चालक कक्ष में बैठकर कारू यानी शराब पी थी। बहुत ज़्यादा कारू पी ली थी। आप और भी पीना चाहते थे, परंतु मैंने कारू का बर्तन आपसे लेकर उस खाने में बंद कर दिया था। बाबूसा ने एक बंद खाने की तरफ़ इशारा किया। मुझे याद नहीं, देवराज चौहान मुस्कुराया। बाबूसा के मुस्कान भरे चेहरे पर सोच के भाव उभरे। ये सारे खाने के लॉक्स आपने सेट किए थे मेरी मौजूदगी में। इन्हें खोलने का क्रम जमरा को बता दिया था। जमरा तब दूसरे कामों में व्यस्त था तो मैंने सोचा कि उसे अगली मुलाकात में बता दूँगा। तुम तो ये खबर देने किले की तरफ़ रवाना हो चुके थे कि कल मैं किले पर पहुँच रहा हूँ। अगले दिन मैं भी रवाना हो गया था। बबूसा का चेहरे पर दुख के भाव उभरे। उसे वो वक्त याद आ गया था। बबूसा, क्या हुआ? कुछ नहीं राजा देव, बबूसा ने तुरंत सिर हिलाया। तो आपने इन बक्सों को खोलने के बारे में किसी को नहीं बताया? फिर तो आज भी वो वाला कारू का बर्तन इसी बक्से में होगा। कहने के साथ ही बबूसा आगे बढ़ा और एक बंद बक्से के पास झटक कर वहाँ लगी पटनों की प्लेट के बटनों को क्रमवार दबाने लगा। दबाकर हटा तो हाथ से बक्से का पल्ला खोल दिया। वो मात्र दो फुट गहरा था और उसमें पड़ा कुछ दिखा। बबूसा ने हाथ से उसे पकड़ा और बाहर निकाला। चमक रही थी बबूसा के आगे। वो बर्तन जग की तरह खुले मुँह वाला था और अब खराब हो चुका था, बदरंग हो चुका था। उसका बुरा हाल देखते ही बनता था। देवराज चौहान का एक ठहाका मारकर हंस पड़ा। ये ये वही बर्तन है राजा देव। बबूसा की आवाज़ काँप रही थी। वही बर्तन है जब भोपा बन जाने की खुशी में आप इस बर्तन में भरकर कारू पी रहे थे। तब का रखा, अब बर्तन को बाहर निकाला है। मुझे कुछ कुछ उस वक्त की याद आ रही है बबूसा। देवराज चौहान हँसते हुए कह उठा, वही बर्तन है ये। देवराज चौहान हंसता हुआ कुर्सी पर जा बैठा। बबूसा ने मुस्कुराकर बर्तन को एक तरफ़ रखते हुए कहा, बीते वक्त की कुछ यादें कितनी अच्छी होती हैं राजा देव। हाँ बहुत अच्छा लगता है पुरानी बातों को याद करके। बबूसा देवराज चौहान को गंभीर निगाहों से देखने लगा। मुझे लगता है पोपा का निर्माण करना जैसे कल की बात हो। चालक कक्ष की एक एक चीज़ याद है मुझे। मैंने उस कक्ष को तैयार किया था। यहाँ तक कि याद है कि कौन सी तार को कहाँ जोड़ा था मैंने।
आपने ही सब कुछ बनाया तो क्यों ना याद होगा। आज मैं बहुत खुश हूँ बबूसा। मैंने सोचा है कि मैं ही पोपा को चलाकर सदूर तक ले जाऊँगा। इससे अच्छी और क्या बात होगी। मैं जल्द से जल्द सदूर पर पहुँच कर देखना चाहता हूँ कि अब मेरा सदूर कैसा है। कुछ चुप रहकर बबूसा बोला, मुझे आपसे शिकायत है राजा देव। देवराज चौहान बबूसा को देखने लगा। मैंने आपको कितना रोका कि आप अभी आप रानी ताशा से ना मिले, परंतु आपने मेरी एक ना मानी। क्यों ना मिलता ताशा से? देवराज चौहान बोला, मैं ताशा से दूर नहीं रह सकता। मैं चाहता था कि आपको सब याद आ जाए कि रानी ताशा ने आपको कैसा धोखा दिया, कैसे आपको सदूर कैसे बाहर फेंका। ताशा मुझे क्यों घर से बाहर फेंकने लगी? वो तो मुझ पर जान देती है। बबूसा को चुप रह कर क्या उठा। मेरे ख्याल में तब रानी ताशा स्वयं धोखे में थी। वो खुद नहीं जानती थी कि उनके द्वारा क्या हो रहा है। क्या मतलब? मुझे पता लगा कि आपको सदूर से बाहर फेंकने का काम रानी ताशा ने अपने होशो में नहीं किया था। मैं आपको कुछ नई बातें बताना चाहता हूँ। वही बातें बताने में आपके पास आया हूँ। बबूसा गंभीर हो गया। धरा को तो आप जानते ही हैं, पर वो वो बबूसा थम सा गया, फिर मुस्कुरा कर क्या उठा। वो बता रही थी कि राजा थे सदूर पर पहुंचकर बहुत खुश होंगे, रानी ताशा के साथ बहुत अच्छा जीवन बिताएँगे। देवराज चौहान मुस्कुरा पड़ा, जबकि बबूसा के चेहरे पर बेचैनी नाच उठी। धरा बहुत खराब, बबूसा ने पुनः कहा, परंतु उसके होठों से जैसे जबरन निकला। धरा को सदूर पर साथ ले जाना बहुत अच्छी बात रहेगी, वो भी सदूर को देखकर खुश होगी राजा देव। वो हमारे साथ ही तो चल रही है, देवराज चौहान मुस्कुराकर बोला। ये मुझे क्या हो रहा है? बबूसा के होठों से निकला। मैं आपको कुछ और बताना चाह रहा हूँ। ये कैसी बातें मेरे मुँह से निकल रही हैं? मैं धरा की असलियत, धरा का व्यवहार सबके साथ बहुत अच्छा है। मैं मैं अभी बात नहीं कर सकता राजा देव, पता नहीं मुझे क्या हो रहा है। ये भी धरा की चाल, धरा के साथ मैं और सोमारा रात देर तक बातें करते रहे और और उह, बबूसा ने अपना माथा पकड़ लिया। तुम्हें कुछ आराम कर लेना चाहिए बबूसा, देवराज चौहान ने कहा। थक गए लगते हो। ये सब उसकी ताकतें। मैं धरा को पूरा सदूर घुमाऊंगा राजा देव। हाँ, बग्गी पर उसे अब तो सदूर पर वाहन चलते हैं राजा देव। बबूसा परेशान स्वर में बोला। सच में मैं थका हुआ हूँ, मुझे कुछ देर आराम करना होगा। मैं मैं जा रहा हूँ राजा देव। तुम्हें मालूम है कि आज हम सदूर की तरफ पोपा में रवाना हो जाएंगे? देवराज चौहान ने कहा। ओ, मुझे नहीं पता था। चलने की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। कुछ ही कुछ ही घंटों में हम पृथ्वी ग्रह छोड़ देंगे। फिर तो मुझे भी चलने की तैयारी कर लेनी होगी। सोमारा से मिलकर कैसा मिलकर कैसा लगा? देवराज चौहान मुस्कुराया। बहुत अच्छा राजा देव, हम सदूर पर पहुँच कर शादी कर लेंगे। तुम सोमात के लिए अपना मन में क्रोध रखे हुए हो, देवराज चौहान बोला। ये मेरा और सोमात का मामला है राजा देव। बबूसा का सर सख्त हो गया। वो तुमसे ज़्यादा ताकतवर है बबूसा, उस पर हमला ना ही करो तो अच्छा है। आप इस मामले में ना पड़ें राजा देव, मैं उसे संभाल लूँगा। देवराज चौहान ने गहरी नज़रों से बबूसा को देखा। तुम मेरी बात नहीं मान रहे। मैं सोमात को जीत कर दिखाऊंगा राजा देव, बबूसा ने दृढ़ स्वर में कहा। अगर तुमने अब सोमात पर हमला किया तो वो तुम्हें मार देगा, उसने स्पष्ट कहा है। देवराज चौहान बोला, और मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता। तुम्हारे बिना सदूर पर मेरा काम।
कैसे चलेगा? सोमात मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। उसे खत्म करने के लिए मैंने जो चक्रव्यूह तैयार किया उसका मुकाबला वो नहीं कर सकेगा और धोखे में मारा जाएगा। क्या आपको मुझ पर भरोसा नहीं राजादेव? भरोसा है, पर मैं नहीं चाहता कि तुम खतरे में पड़ो। देवराज चौहान गंभीर था। मैं वो सीधा साधा बबूसा नहीं राजादेव। इस बार महापंडित ने मेरा जन्म कराते समय मुझमें आप जैसी ताकत और आप जैसे दिमाग के गुण डाल दिए थे। ऐसे में आपको मेरी चिंता नहीं करनी चाहिए। मैं ही कुछ मैं ही कुछ संभाल सकता हूँ। डोबू जाति का सबसे तेज़ योद्धा हूँ। ऐसे में मैं बहुत सोच समझ कर सोमात के खिलाफ अपने चक्रव्यूह को तैयार कर रहा हूँ। देवराज चौहान के चेहरे पर गंभीरता ठहरी रही। उसी पल दरवाजे पर आहट उभरी और किलोरा ने भीतर प्रवेश किया। दोनों की नज़रें किलोरा पर गईं। उसी पल देवराज चौहान बबूसा से क्या उठा, तुम कितने भी बेहतर सही पर मुझे तुम्हारी चिंता रहेगी। मैं चलने की तैयारी कर लूँ राजा देव? बबूसा मुस्कुराया। पोपा के चलते ही मैं आपकी सेवा में हाजिर हो जाऊँगा। बबूसा इजाज़त लेकर बाहर निकला और आगे बढ़ता बड़बड़ा उठा, ये मुझे क्या हो गया था? मैं जब भी धरा की असलियत राजा देव को बताने लगता तो मेरे मुंह से मेरे मनचाहे शब्द क्यों नहीं निकल रहे थे? जरूर ये सब धरा की ताकतें ही मेरे मुंह से निकलवा रही थी और उन बातों से मुझे रोक रही थी जो मैं कहना चाहता था। धरा ने कहा भी तो था कि मेरी ताकतें मुझे कुछ भी बताने नहीं देंगी। ये सब शैतानी धरा की ही है। बबूसा पहाड़ के भीतर उस कमरे में पहुंचा जहां वो सब मौजूद थे। सबसे पहले उसकी निगाह धरा की तरफ गई जो कि सबसे अलग थलग कंबल ओढ़े बैठी थी। नजरें मिलते ही धरा मुस्कुराई तो उसका नीचे का होठ टेढ़ा हो गया। बबूसा का चेहरा सख्त हो उठा। वो सीधा धरा के पास पहुंचकर नीचे बैठा कि धरा ने हंसकर कहा, राजा देव को बताया है मेरे बारे में? तूने मुझे बताने क्यों नहीं दिया? जब भी कहना चाहा तो मुंह से दूसरे ही शब्द निकले। बबूसा का स्वर तीखा था। धरा हंस पड़ी। हंसती क्यों है? मैंने तेरे को कहा तो था कि तू राजा देव को बता नहीं सकेगा कुछ। मैं नहीं बताने दूंगी। तो तेरी ताकतों ने मुझे कहने से रोका? हाँ, मैं ना चाहूँ तो तू मेरी अनचाही बात कैसे किसी को बता पाएगा? धरा ने आंखें नचाई। अपनी ताकतें दिखा मुझे। सदूर पर दिखाऊंगी। वैसे भी यहाँ मेरे पास दो तीन ही ताकतें हैं। धरा ने गहरी सांस ली, पर सदूर पर मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। वहाँ तो वही होगा जो मैं चाहूँगी। मुझे वहाँ पहुँचने तो दे। तू देवराज चौहान को सब कुछ बता देता तो मेरे को सदूर पर पहुँचने में समस्या आ सकती थी। मैंने ऐसा होने ही नहीं दिया। तू है कौन? मैंने तेरे को बताया था कि धरा हूँ मैं, तेरा असली नाम। दोबारा पूछ रहा है यही बात। खुम्बरी मुस्कुराई। निचला होठ टेढ़ा हो गया। मेरा असली नाम तो तू तभी जान पाएगा जब सदूर पर पहुंचेगा। उससे पहले मैं अपने बारे में कुछ नहीं बताने वाली। बताने से क्या होगा? मैं पहचान ही जाऊंगी। मेरे नाम मेरा नाम तो तूफान खड़ा कर देगा। बहुत वक्त बीत गया मुझे सदूर से निकले, परंतु जानने वाले तो अभी भी मेरा नाम जानते हैं, मेरी असलियत जानते हैं, जबकि मैं नहीं चाहती कि सदूर पर पहुंचने से पहले मुझे कोई परेशानी हो। तूने मेरा दिमाग ख़राब कर रखा है धरा। बबूसा झल्ला उठा। सदूर पर पहुंचकर तू मुझे नए नाम से जानेगा, वही मेरा पुराना नाम। धरा ने आंखें नचाकर कहा, तू शैतान जैसी है। सच कहा, मैं ऐसी ही हूँ। मैं तुझे साथ नहीं ले जाना चाहता। बबूसा ने दांत भींच कर कहा, तू कुछ नहीं कर सकेगा। मेरी ताकतें मेरे बारे में तेरे को किसी से कहने नहीं देंगी। मैं सदूर पर ज़रूर पहुंचूंगी।
मैं तेरी हरकतों से हैरान परेशान हो गया हूँ। अभी अभी से, अभी तो मैंने कुछ किया भी नहीं। मेरा रंग तूने देखा ही कहाँ है? सदूर पहुँच और मेरा रंग देख ले। हम आज ही सदूर के लिए चल रहे हैं। जानती हूँ, मेरी ताकतों ने मुझे इस बात का एहसास करा दिया है। बबूसा उसी पल वहाँ से उठा और पलट कर सबसे क्या उठा। हम आज पोपा में बैठकर सदूर के लिए चल देंगे। सच बबूसा, सोमारा खुशी से कहते उठी और पास आ पहुँची। जगमोहन, नगीना और मोना चौधरी की नज़रें मिली। तैयारी करो सोमारा, मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें कुछ काम बताता हूँ, बबूसा बोला। तभी जगमोहन क्या उठा, सोमात का कुछ हुआ? उसका भी ज़रूर कुछ होगा, बबूसा कड़वे स्वर में क्या उठा। जब तक उसकी जान नहीं लूँगा मुझे चैन नहीं मिलेगा। जान? मोना चौधरी बोली, पर वो तो रोबोट है, हमारी तरह इंसान नहीं, उसमें जान कैसे आ गई? उसे ख़त्म कर देने में ही सब कुछ आ जाता है। कहने के साथ ही बबूसा सोमारा के साथ बाहर निकल गया। जगमोहन ने वहीं बैठे धरा से कहा, आज हम सदूर की तरफ चल देंगे धरा, मुझे अच्छा लगेगा। धरा ने शांत स्वर में कहा, तुम्हें डर तो नहीं लग रहा? डर कैसा? अपने घर जाते किसी को डर लगता है क्या? धरा ने मासूम स्वर में कहा। घर? सदूर गृह तुम्हारा घर कैसे हो गया? अगर सदूर मुझे पसंद आ गया तो मैं अपनी दुनिया वहीं बसा लूँगी। तुमने सोमारा से कहा कि नगीना के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, देवराज चौहान उसका पति है जिसे कि रानी ताशा। सही तो कहा है, धरा बोली। देवराज चौहान पर मैं रानी ताशा का हक नहीं मानती, पर मैं कर भी कह सकती हूँ, कह ही सकती हूँ। रानी ताशा और सोमात का मुकाबला तो मैं कर नहीं सकती। तभी मोना चौधरी कठोर सर में क्या उठी, बेला में कुछ करना होगा, हम इस तरह चुपचाप क्यों बैठे? हम कुछ भी कर सकने की स्थिति में नहीं है, जगमोहन बोला। क्यों नहीं है? हम तो। मोना चौधरी, जगमोहन ने शब्दों को चबाकर कहा, तुम बेहतर जानती हो कि हम रानी ताशा का मुकाबला नहीं कर सकते। करें तो सोमात आगे आ जाएगा। रानी ताशा के और भी लोग हैं जो, पर हम कब तक चुप बैठे रहेंगे? देवराज चौहान को ना तो बेला की परवाह है ना तुम्हारी। वो रानी ताशा में इस कदर डूबा हुआ है कि शायद उसे हमारा ख्याल ही नहीं आ रहा होगा। मुझे नहीं पता था कि वो इतना कमीना है कि एक औरत की खातिर वो बेला को और तुम्हें भूल जाएगा। मोना चौधरी गुर्रा उठी। तुम देवराज चौहान की स्थिति को गलत समझ रही हो, जगमोहन ने गंभीर स्वर में कहा। इस वक्त सदूर ग्रह के जन्म में वो रंग चुका है। तब रानी ताशा के साथ उसे बेहद प्यार था और अब वो उसे मिल गई और ताशा को याद भी आ गई उसे। तब वो उस ग्रह का राजा हुआ करता था। इस वक्त उसके मस्तिष्क में सदूर ग्रह की चीज़ें हैं। यह जन्म धुंधला पड़ गया लगता है शायद, वरना वो नगीना भाभी और मुझे नहीं भूल सकता था। उसे तो सिर्फ रानी ताशा ही नज़र आ रही है। ऐसा है तो हम क्यों सदूर ग्रह जाने को तैयार हो रहे हैं? मोना चौधरी ने तीखे स्वर में कहा। दो बातें हैं जिनकी वजह से हम सदूर ग्रह पर जाने को तैयार हैं। एक तो बबूसा का सहारा है हमें। बबूसा सोमात को ख़त्म कर देना चाहता है, वो रानी ताशा के भी खिलाफ है। ऐसे में हम बबूसा के साथ रहकर आने वाले वक्त का इंतज़ार कर सकते हैं कि शायद भविष्य में देवराज चौहान ठीक हो जाए, सदूर और रानी ताशा का असर उस पर से कम हो जाए। हम देवराज चौहान को आसानी से अलग आसानी से नहीं अलग कर सकते। जगमोहन की आंखें भर आई। मैंने अपना सारा जीवन ही देवराज चौहान के साथ बिताया। एक तरह से मेरी ज़िंदगी उसके साथ शुरू हुई थी, तो अब उसे अलग होते कैसे देख सकता हूँ? उसने तो कह दिया है कि सारा पैसा मैं और भाभी बांट ले, परंतु पैसे का हमने करने करना क्या है? बहुत देख लिया।
मैं देवराज चौहान को इस तरह नहीं छोड़ सकता। अगर आगे जाकर भी सब कुछ ऐसा ही रहो, देवराज चौहान रानी ताशा के साथ खुश रहा तो मैं तब वापस पलटूँगा। मन में ये चैन तो रहेगा कि देवराज चौहान जहाँ है खुश है। तब हम सदूर ग्रह से वापस कैसे आएँगे? मोना चौधरी ने कहा। कोई रास्ता निकल आएगा, जगमोहन मुस्कुराए, नहीं तो सदूर पर ही रह लेंगे। मोना चौधरी ने नगीना से कहा, तुम क्या चाहती हो बेला? मैं देवराज चौहान को हँसी खुशी बसते देखना चाहती हूँ। वो जहाँ भी जिसके साथ भी रहे। नगीना ने शांत स्वर में कहा, मैं जगमोहन को बात, मैं जगमोहन की बातों से पूरी तरह सहमत हूँ कि जब हमें तसल्ली हो जाएगी तो हम सदूर से चल देंगे। इतनी आसानी से उन्हें छोड़ भी नहीं सकती मैं। ज़रूरत पड़ी तो सदूर पर ही मैं बाकी का जीवन बिता देने को तैयार हूँ। मोना चौधरी एक टक्सी नगीना को देखती रही। मिन्नू, नगीना ने कहा, मेरी मान तो तू वापस चली जा। तुझे इस तरह छोड़कर? जगमोहन है ना मेरे साथ, ये मेरा ध्यान रखेगा, नगीना मुस्कुरा पड़ी। मोना चौधरी ने जगमोहन को देखा, फिर दृढ़ स्वर में क्या उठी, नहीं बेला, इन हालातों में मैं तुझे अकेला नहीं छोड़ सकती, अभी तुझे मेरे साथ ही रहना होगा। नगीना ने कुछ नहीं कहा। कुछ कदमों की दूरी पर बैठी धरा चमकती निगाहों से इन्हें देख रही थी। हमें बबूसा पर भरोसा रखना होगा, जगमोहन ने गंभीर स्वर में कहा। सोमात नहीं रहेगा तो हमारे लिए हालात बेहतर हो जाएँगे। बबूसा सोमारा के साथ उस कमरे से निकलकर आगे बढ़ने लगा। डोबू जाति के लोग आ जा रहे थे। सामान्य सा रोज की तरह का शोर उठ रहा था। कहीं कहीं रानी ताशा के आदमी भी खड़े दिख जाते थे। तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो बबूसा? सोमारा क्या उठी। आज हम वापस सदूर ग्रह चल रहे हैं सोमारा, बबूसा ने गंभीर स्वर में कहा। यह तो खुशी की बात है, पर तुम परेशान क्यों हो रहे हो? सोमारा बोली। मैं धरा की वजह से परेशान हूँ, मैं सोमात की वजह से परेशान हूँ। मेरी परेशानियाँ खत्म होने की अपेक्षा बढ़ती ही जा रही हैं। अभी मेरे से ज़्यादा बात मत करो, जो मेरे दिमाग में काम बाकी है वो मुझे कर लेने दो। सोमात को ख़त्म करने के लिए मुझे कुछ सामान की ज़रूरत है। वो सामान मैं अगोमा को बताऊंगा और तुम अपनी देख रेख में उसे पोपा के भीतर। तुमने पोपा का पीछे वाला हिस्सा देखा है जहाँ एक बंद दरवाज़ा लगा है? बबूसा ने पूछा। देखा है। सारे सामान को वहाँ पर पहुँचा देना। यहाँ जो रानी ताशा के आदमी हैं उनसे कहकर भीतर रखवा देना। हाँ ठीक है। बबूसा सोमारा के साथ बिजली वाले कमरे में पहुंचा तो अगोमा नहीं मिला। कुछ ढूंढने पर अगोमा मिला तो बबूसा उसे एक तरफ ले जाकर बोला, आज पोपा सदूर पर जा रहा है अगोमा। ओह, तुम भी जा रहे हो? हाँ। तुम्हारे चले जाने का मुझे दुख होगा। अगोमा गंभीर स्वर में क्या उठा। मैं फिर आऊँगा अगोमा, बबूसा ने मुस्कुराने की चेष्टा की। अगोमा चुप रहा। मुझे कुछ सामान चाहिए, वो इकट्ठा करके उसे सोमारा को दे देना। कैसा सामान? एक मोटा रस्सा, मोटा और मजबूत, कम से कम वो पच्चीस फुट लंबा हो। ऐसे कई रस्से पड़े हैं, तुम खुद चुनना मजबूत रस्से को। अगर वो मजबूत नहीं हुआ तो मेरी जान चली जाएगी, बबूसा ने कहा। वो मजबूत होगा, अगोमा ने दृढ़ स्वर में कहा, जो मैं तुम्हें दूंगा। साथ में मुझे हथियार चाहिए, कुल्हाड़ा, हथौड़ा और हमारे खास सारे हथियार। बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए परंतु कम भी ना हो। कुल्हाड़ा कुल्हाड़ा और हथौड़ा आठ आठ दस दस की संख्या में हो। पर हमारे हथियारों पर तो पहरा है, अगोमा बोला। मुझे बहुत ज़रूरत पड़ेगी पोपा के भीतर आने वाले वक्त में, इसके बिना मेरा काम नहीं चलेगा। सोलाम से पता करता हूँ, वो और उसके योद्धाओं के पास हथियार होंगे। उन्होंने हथियार बनाए थे बाहर। तलवारें हैं? बबूसा ने पूछा।
मेरे पास ज़्यादा हथियार नहीं है। योद्धाओं ने जो छिपा रखे होंगे, वही उनसे निकलवा सकता हूँ। मैं जो कहना चाहता हूँ वो तुम समझ गए हो। सोमारा तुम्हारे पास है, सब इंतज़ाम करके इसे दो। ये उन्हें पोपा में ले जाएगी। ये काम जल्दी से जल्दी करो। राजा देव कभी भी चलने के लिए कह सकते हैं। रानी ताशा के आदमी हथियारों को देखकर उन्हें जब्त कर लेंगे, अगोमा बोला। वह ऐसा नहीं कर सकेंगे। वक्त आने पर इस बारे में मैं राजा देव से बात कर लूँगा। अगोमा ने सिर हिलाया और सोमारा को देखकर कहा, तुम मेरे साथ आओ। अगोमा और सोमारा चले गए। परंतु बबूसा की नज़र सोमात पर टिक गई थी, जो कि कुछ पहले ही वहाँ पहुँचा था और अब अगोमा और सोमारा को एक साथ जाते देख रहा था। फिर उसने बबूसा की तरफ़ नज़र घुमाई। नज़रें मिली। बबूसा कहर भरे अंदाज में मुस्कुराया पलट कर वहाँ से आगे बढ़ गया। वो मूर्ति वाले हॉल में पहुँचा और मूर्ति के पीछे वाले उस रास्ते पर बढ़ गया, जो हम्बी के कमरे तक जाता था। बबूसा हम्बी के कमरे में पहुँचा तो हम्बी को आँखें बंद किए तख्त जैसे पत्थर पर लेटे पाया। उसकी आँखें बंद थी। बालों को उसने हाथ में पकड़ रखा था। जादूगरनी, बबूसा ने धीमे स्वर में पुकारा, आ गया मुझे दुख देने? मैं तुम्हें दुख दे सकता हूँ जादूगरनी, मैं तो तुम्हारा बच्चा हूँ। बबूसा की आँखें भर आई। हमेशा के लिए आज तू यहाँ से जा रहा है और कहता है दुख नहीं दे रहा। हम्बी ने आँखें खोली, उसी मुद्रा में उसे देखा। हज़ार साल से ऊपर हो गए मुझे, तब से ज़िंदा हूँ और लोगों को बिछड़ते ही देखा है मैंने। सब मेरे से दूर चले जाते हैं। लंबी उम्र सज़ा की तरह। मैंने हमेशा ही जाति के लोगों को अपने बच्चों की तरह चाहा, पर कोई मेरा साथ ज़्यादा देर तक नहीं दे सकता और बिछड़ जाता है। आज तेरी बारी भी आ गई मुझसे दूर चले जाने की। बबूसा की आँखों में आँसू चमक उठे। मेरा जाना ज़रूर ज़रूरी है जादूगरनी, बहुत काम पूरे करने हैं मुझे, नहीं तो मैं रोक नहीं रही तुझे। मैंने कब कहा तेरे को रुकने को? तेरा चले जाना ही ठीक है, सदूर का है तू, डोबू जाति का तो नहीं। ऐसा कहकर मेरा दिल मत तोड़, मैं डोबू जाति का ही हूँ, तुम्हारा ही हूँ। बबूसा की आँखों में आँसू निकल कर गालों पर आ गए। हॉम्बी बबूसा को देखती रही, कुछ पल फिर उठ बैठी। चेहरे का झुर्रियों वाला मांस हिलने लगा। आने वाले वक्त की मैंने छाया देखी, तेरे को खतरे में देखा। पोपा जा रहा है और तू पोपा के बाहर रस्सा थामे लटक रहा है और सोमात पोपा के दरवाजे पर खड़ा दिख रहा है। हॉम्बी गंभीर सर में क्या उठी। बबूसा चौका फिर संभलते हुए क्या उठा। ऐसा नहीं हो सकता जादूगरनी, ऐसा होगा, मैंने देख लिया। क्या कर रहा है तू? बबूसा ने होंठ भींच लिए। हम भी उसे देखती रही। मैं मैं सोमात को ख़त्म करने वाला हूँ, बबूसा ने कहा। मैं मैं पोपा के बाहर कैसे हो सकता हूँ? और सोमात तब पोपा में कैसे हो सकता है? फिर देखो, जादूगरनी शायद कुछ नया दिखे जो कि भविष्य मुझे जो दिखा मैंने बता दिया। अब सोमात तुम्हें ख़त्म करता है या तुम सोमात को, ये मैं नहीं जानती। क्या मैं सफल नहीं हो सकूँगा? तेरा जो भविष्य दिखा मुझे बता दिया। तेरी सदूर तक की यात्रा आसान नहीं रहने वाली। कुछ और बता जादूगरनी। नहीं जानती। जो आभास हुआ मुझे वो बता दिया। जैसा करेगा वैसे ही पाएगा। बबूसा के होंठ बिछ गए।
मैं अपने इरादे से पीछे हटने वाला नहीं, बबूसा ने दृढ़ सर में कहा। सोमात को मज़ा चखा कर रहूँगा। हॉम्बी के बूढ़े चेहरे पर मुस्कान फैल गई, वो बोली तो अब तू जा रहा है बबूसा, हमेशा हमेशा के लिए। बबूसा ने गंभीरता से सिर हिलाया। हॉम्बी ने कंघी उठाई और बबूसा की तरफ़ बढ़ाकर बोली, ले। वो अपने काले बाल पीछे की तरफ़ करती कह उठी, बालों में फेर दे। बबूसा ने फ़ौरन कंघा उठाया और हॉम्बी के पीछे पहुंचकर बालों में फेरने लगा। उस लड़की से बचकर रहना, हॉम्बी बोली। धरा की बात कर रही हो जादूगरनी? वही, वो खतरनाक है। कभी कभी तो वो शैतान लगती है, बबूसा बोला। वो सच में शैतान है, उसका मुकाबला करने की सोचना भी मत। क्या मेरे सामने धरा से मुकाबला करने का वक्त आएगा? आएगा, और तू उसका मुकाबला करेगा भी, पर ऐसा मत करना, तू उससे जीत नहीं पाएगा, वो तेरी जान ले लेगी, तेरे को नाच दिखा देगी, उससे बचकर रहना। हॉम्बी ने मध्यम स्वर में कहा, पर वो है कौन? ये बात मैं तेरे को नहीं बताऊँगी। तो इस बात का जवाब जानती है जादूगरनी? हाँ। वो सदूर पर पहुँच कर क्या करने वाली है? बबूसा ने पूछा। कोई अपने जाकर क्या, कोई अपने घर जाकर क्या करता है? तू सदूर पर पहुँच कर क्या करेगा? पहले की तरह अपने काम देखूँगा। तो वो लड़की भी पहले की तरह सदूर पर पहुँच अपने काम देखेगी। अपने काम? कौन से काम? ये तेरे को सदूर पर ही पता चलेगा। वहाँ तो उसकी शक्ल वाली एक और लड़की को भी देखेगा। उसकी शक्ल वाली? बबूसा की आँखें सुकड़ी। हाँ, उसकी शक्ल वाली एक और लड़की। वो इस लड़की का असली रूप होगी। वही तो है असली, जो कि सैकड़ों वर्षों से गहरी नींद में। <clears throat> वो उठेगी और इस लड़की के साथ मिलकर तहलका मचा देगी। वो अपने अधूरे इरादों को पूरा करने में लग जाएगी, परंतु उसकी राह भी आसान नहीं होगी। वो भी आ जाएगा। वो कौन जादूगरनी? हम भी चुप हो गई। बता जादूगरनी, तू किसके आने की बात कर रही हो? नहीं बता सकती उसके बारे में। क्यों? लड़की को अच्छा नहीं लगेगा मेरा कुछ बताना। तुम्हें धरा से डर है जादूगरनी? मुझे क्या डर होगा? जादूगरनी मुझे मुस्कुराई। मुझे किसी भी चीज़ से डर नहीं लगता, क्योंकि मैंने बहुत लंबी ज़िंदगी बिताई है। बहुत कुछ देखा है मैंने। पहले कभी डरा करती थी, अब किसी भी बात से डर नहीं लगता। तो फिर मुझे बता दे, तू सदूर पर पहुँचने से पहले सब कुछ जान गया तो वो तेरे को नुकसान पहुँचा देगी। वो नहीं चाहती कि तू ये बातें किसी और को बता दे, उसे परेशानियों का सामना करना पड़े। जादूगरनी, मैंने राजा देव को धरा के बारे में बताना चाहा तो मेरी ज़ुबान के, ज़ुबान से कुछ और ही शब्द निकलने लगे। उस लड़की की ताकत ने तेरे को कहने से रोका। ये तो मेरे लिए चिंता वाली बात हो गई। तो उस लड़की पर से ध्यान हटा ले, वो बहुत ताकतवर है। सदूर पर पहुंचकर वो फिर अपने रंग में रंग जाएगी। उसकी ताकतें ऊर्जा हासिल कर लेंगी। टुकड़े टुकड़े हुआ सदूर फिर वापस आ मिलेगा। और क्या है? एक एक हॉम्बी ने अपने दोनों हाथ हवा में लहराए। तू मेरी बातों के बीच क्यों आ रही है? कंगा करता बबूसा थम गया। कौन बीच में आ रहा है हॉम्बी? बबूसा बोला। चली जाए यहाँ से। हॉम्बी फिर से हाथ हिलाकर बोली। तभी एक लरसती मध्यम सी आवाज़ वहाँ गूंजी। तू मेरी बातें क्यों करती है? तेरे को क्या, मैं जो भी करूँ? हॉम्बी ने हवा में पुनः हाथ लहराया। मेरे से झगड़ा करेगी? तू मेरा क्या बिगाड़ेगी? इस ज़मीन पर मेरे, तेरे पास ताकतें नहीं हैं। जिस ज़मीन पर जा रही है, वहाँ रौब दिखाना। तेरे को मेरा ज़रा भी डर नहीं? हम भी हंस पड़ी, बोली, तेरे पास ऐसा है ही क्या जिससे मैं डरूँ? मैं नहीं परवाह करती तेरी।
मेरे बारे में बबूसा को कुछ मत बता। बताना होता तो पहले ही बता देती, परंतु बबूसा के भले के लिए उसे नहीं बता रही। तू मेरी बातों में दखल मत दे, नहीं तो मैं बता दूँगी तू कौन है, और बबूसा महापंडित को बता देगा और तू वक्त से पहले पहचानी जाएगी। तू बुरी है, अपने को देख, हॉम्बी ने शांत स्वर में कहा। बुरी तो तू है, मैं तेरे को अच्छी तरह जान चुकी हूँ। फिर भी, फिर वो आवाज़ नहीं आई। कंघा फेर बालों में रुक क्यों गया बबूसा? हॉम्बी बोली। ये ये किसकी आवाज़ थी जादूगरनी? उसी लड़की की, वो अपनी ताकतों के माध्यम से मेरे से बात कर रही थी। हॉम्बी ने गंभीर स्वर में कहा, वो चाहती है कि मैं तेरे से उसकी कोई भी बात ना करूँ, और यही ठीक होगा बबूसा। उसे क्रोध आ गया तो तेरा नुकसान कर देगी। मैं तो उसके बारे में तेरे से जानना चाहता था, मैं बताने वाली नहीं। क्या महापंडित जानता है कि धरा कौन है? लड़की का नाम सुनेगा तो फ़ौरन सब कुछ समझ जाएगा वो। नाम ही तो लड़की की पहचान है। तो नाम मुझे बता, जब वक्त आएगा तेरे को पता चल जाएगा। ये मत सोच कि मैं बता दूंगी। मुझे तो तू यात्रा के दौरान ही मुसीबत में पड़ा दिख रहा है। तेरे को सोमात से झगड़ा नहीं लेना चाहिए। वो देखना मेरा काम है जादूगरनी। तो हमेशा ही ज़िद्दी रहा है, जो मन में आए वो करके ही रहता है, पर इस बार तेरे लिए बहुत खतरे हैं। बबूसा का चेहरा सख्त हो गया। ला कंघा दे। बबूसा ने हॉम्बी को कंघा दिया और सामने आ गया। हॉम्बी ने सामान्य नज़रों से बबूसा को देखकर कहा, जा अब तू खुश रह, तेरे से दूर जाकर मुझे बहुत दुख होगा। कुछ नहीं होगा, तेरे को मेरी याद ही नहीं आएगी, क्योंकि तू उलझने जा रहा है हालातों से। तेरे को जादूगरनी की याद ही नहीं आएगी। अपना ख्याल रखना मेरे बच्चे, आगे की राह आसान नहीं है। मैं सोमात को नहीं ख़त्म कर पाऊँगा। नहीं जानती, पता होता तो ज़रूर बता देती। हॉम्बी ने शांत मुस्कान से कहा। मैं सदूर पर पहुँचूँगा? अब बात को घुमाकर पूछ रहा है। जिंदा रहा तो तभी सदूर पर पहुँचेगा। सोमात को लेकर यात्रा के दौरान तू क्या करने की सोच रहा है मेरे को पता चल गया। बच गया तो सदूर पर पहुँच जाएगा, नहीं तो नहीं पहुँचेगा। पर एक बात मैं तेरे को बता दूं कि आने वाले वक्त में सोमात को मैंने सदूर पर देखा है। ओह, तो इसका मतलब सोमात को मैं ख़त्म नहीं कर सकूँगा। वो मुझे मार देने में कामयाब रहेगा। बबूसा गंभीर और व्याकुल दिखने लगा। लेकिन जादूगरनी, मैं अपने इरादे से हटने वाला नहीं। मैं सोमात को। जा बबूसा, हॉम्बी कह उठी, तेरा जाने का वक्त करीब आता जा रहा है। बॉम्बी ने बबूसा ने हॉम्बी को देखा। हॉम्बी गंभीर नज़रों से बबूसा को देखे जा रही थी। बबूसा बाहर निकल गया। शाम के चार बज रहे थे। सूर्य का सुबह से ही पता नहीं था। कड़कती सर्दी हर तरफ फैली थी और कोहरे का झुंड तैरता आता आगे सरक जाता। हर तरफ बर्फ़ की सफ़ेदी की चांदी बिछी चादर बिछी चांदी बिछी नजर आ रही थी। पहाड़ों की लंबी श्रृंखला बर्फ़ की चादर से ढकी हुई थी। रुक रुक कर चल रही हवा की सर्द लहरें शरीर को कपा रही थी। हर तरफ मौसम की सर्द और वीरान खामोशी ठहरी दिखाई दे रही थी। परंतु डोबू जाति में इस बुरे सर्द मौसम से दूर गहमा गहमी थी। डोबू जाति के लोग पहाड़ से बाहर निकले खड़े थे। शायद सभी बाहर थे क्योंकि पोपा वहां से जा रहा था। वे रानी ताशा के हाथों आज़ाद हो चुके थे। पोपा को जाते देखने के लिए सब पहाड़ से बाहर निकल आए थे। उनके चेहरे पर खुशी नजर आ रही थी तो पोपा के चले जाने की उत्सुकता भी। वे सब पहाड़ के साथ साथ सटे होने के अंदाज में मौजूद थे तो कुछ काफ़ी दूरी पर कुछ काफ़ी दूरी पर खुले में मौजूद थे।
देर से वहाँ पर यही आलम था। सब पोपा के भीतर जा चुके थे। कब के दरवाजे बंद हो चुके थे और पोपा के चालू इंजन की मध्यम सी आवाज़ कानों में पड़ रही थी। एकाएक पोपा कांपता सा दिखा। कई पलों तक कांपता सा तेज आवाज़ करता रहा और फिर तेज़ी से ऊपर उठा और दाएँ बाएँ को झुका, फिर ऊपर उठने लगा। सबकी हैरत भरी निगाहें पोपा पर टिकी थी। उनके देखते ही देखते पोपा जिन धातु की टांगों पर खड़ा था, वो पोपा के भीतर ही कहीं लुप्त होती चली गई। इसके साथ ही पोपा आसमान की तरफ़ उठता चला गया। डोबू जाति के लोगों की साँसें थम गई जैसे पोपा को देखते हुए। तभी पोपा आसमान में छाए बादलों में गुम होता चला गया। ये सब मात्र एक डेढ़ मिनट में ही हो गया था। देवराज चौहान के चेहरे पर मुस्कान थी। उसकी निगाह सामने लगे मीटर को थरथरारी सुई पर लगी थी। कभी कभी नज़रें उन छोटी छोटी स्क्रीनों की तरफ़ उठ जाती जहाँ पोपा के बाहर का हर तरफ़ का दृश्य देखा जा सकता था। एक स्क्रीन पर पूरे पोपा की तस्वीर नज़र आ रही थी, परंतु धुंध कोहरे को, कोहरे की वजह से वो तस्वीर स्पष्ट नहीं थी। पास में किलोरा मौजूद था। दोनों चालक कक्ष की कुर्सियों पर बैठे थे और कुर्सी पर खुद को एक ऐसी बेल्ट जैसी चीज़ से बाँध रखा था जो कि पेट पर से चौड़ी होकर गुजर रही थी। आप कुछ भी नहीं भूले राजा देव, किलोरा मुस्कुराकर बोला। सब याद है आपको? देवराज चौहान ने मुस्कुराकर सामने के शीशे के पार देखा, जहाँ बादलों का जाली नज़र आ रहा था। फिर ऊंचाई मापने वाले मीटर को देखा और कहा, हम पृथ्वी की सीमा से बाहर निकलकर आकाशगंगा में पहुँचने वाले हैं। देवराज चौहान बोला तो रफ्तार तेज़ कर दीजिए ताकि झटकों का असर पोपा पर कम हो, किलोरा ने कहा। देवराज चौहान ने रफ्तार तेज कर दी। मिनट पर भीतर की पोपा सूखे पत्ते की भांति काँप उठा। कई तीव्र झटके लगे। अगर वो कुर्सी पर बेल्ट में फंसे ना होते तो ज़रूर नीचे लुढ़क गए होते। बीस सेकंड यही आलम रहा और फिर तूफ़ान गुजर जाने वाली स्थिति आ गई। सब कुछ शांत होता चला गया। सामने की स्क्रीन के बाहर धूप भरा मौसम दिखने लगा। वे आकाश गंगा में प्रवेश कर गए थे, पृथ्वी के घेरे से निकलकर। छोटी स्क्रीनों पर पोपा के हर तरफ़ का स्पष्ट नज़ारा दिख रहा था। पोपा तेज रफ्तार के साथ एक दिशा में बढ़ा जा रहा था। हमारी उड़ान सफल रही राजा देव, किलोरा ने मुस्कुराकर कहा। पोपा को संभाल कर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मेरा सपना था पोपा की सैर करते आकाश गंगा में घूमना। देवराज चौहान की आवाज़ में उत्साह भरा था। चालक कक्ष में दो चेयर क्यों हैं जिन पर हम बैठे हैं? बताइए राजा देव। एक मैंने अपने लिए रखी और दूसरी ताशा के लिए। मैं ताशा के संग आकाश गंगा में घूमना चाहता था। कितना अच्छा सोचा था आपने। देवराज चौहान ने मीटर को देखते पोपा की दिशा निर्धारित करके कहा, दिशा का मुझे ज़्यादा ज्ञान नहीं है। एक बार देख लो कि मैंने सही दिशा चुनी है कि नहीं। किलोरा ने मीटर को देखा, फिर कुछ लीवरों को आगे पीछे करके सेट करने लगा। निगाह मीटर पर थी। इसके साथ ही पोपा की दिशा बदलती चली गई। कुछ पल के लिए वो पोपा के मुड़ने पर टेढ़े हो गए थे, फिर पोपा सीधा होता चला गया। दिशा मैंने सेट कर दी, किलोरा बोला। अब हमें इसी दिशा की तरफ़ जाना है। कुछ दिन के बाद हमें दिशा बदलनी होगी। कुल दस दिन का सफ़र है और अभी पोपा की रफ्तार भी बढ़ानी है। देवराज चौहान विंडशील्ड के बाहर देखता क्या उठा। दस दिन का सफ़र है, हम रात या अंधेरा नहीं देख पाएँगे क्योंकि आकाश गंगा में सूर्य हमेशा चमकता रहता है।
रात होना तो ग्रह का हिस्सा होता है कि जिस हिस्से पर सूर्य की रोशनी पड़ती रहे, वो हिस्सा दिन और जिधर सूर्य की रोशनी ना पड़े, उसे रात को रात हो जाना कहते हैं। ये सब बातें कितनी अच्छी लगती हैं। जब हम आकाश गंगा में पोपा में बैठे घूम रहे हों, ये एक नई दुनिया की बातें बन जाती हैं। आकाश गंगा में घूमने के खतरे भी बहुत है राजा देव, किलोरा मुस्कुराया। वो कैसे? कुछ दिन बाद ऐसा रास्ता आएगा जहाँ बड़े बड़े पत्थर आकाश गंगा में तैर रहे हैं। वो हमारे रास्ते में आते हैं। अगर वो पोपा से टकरा गए तो पोपा का नुकसान हो सकता है। वो पत्थर वहीं तैरते रहते हैं। ऐसे में मैं सेंसर ऑन करके अलार्म लगा दूँगा कि जब उन पत्थरों वाला रास्ता आने वाला होगा तो अलार्म बज उठेगा। तब मैं रास्ता बदल दूँगा पोपा का और कई घंटों बाद पोपा को घुमाकर वापस रास्ते पर ले आऊँगा जब पत्थर निकल चुके होंगे। ये अलार्म और सेंसर वाला सिस्टम तो मैंने नहीं बनाया था, देवराज चौहान सोच भरे सर में बोला। यह जमरा ने बाद में तैयार किया था, किलोरा ने कहा। जमरा कई बार पोपा की सैर कर चुका और रास्ते में उसे इस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ा तो उसने ये सिस्टम बनाया। हम्म ये अच्छा किया जमरा ने। पोपा की उड़ान पर ही ऐसी बातें समझ में आती हैं, देवराज चौहान ने कहा। और क्या क्या नया किया जमरा ने पोपा में? मैं कैसे बता सकता हूँ राजा देव, क्योंकि मुझे क्या पता आपने क्या क्या लगाया था पोपा में। किलोरा मुस्कुराया। देवराज चौहान ने सिर हिला दिया। आकाश गंगा में आठ दिन का सफ़र करने के बाद एक जगह धुएँ की बनी गहरी काली सुरंग नज़र आती है। वो सुरंग भी इधर उधर डोलती रहती है। वो काफ़ी लंबी है और उसके दोनों तरफ़ उसका मुँह है। मतलब कि धुएँ की उस सुरंग के भीतर प्रवेश किया जा सकता है, जबकि भीतर कुछ भी नज़र नहीं आता। पता किया वो सुरंग किस चीज़ की है? जमरा ने उस सुरंग से बचकर रहने को कहा है, पर उसने पता नहीं किया कि वो क्या चीज़ है। किलोरा बोला, वो सदूर की तरफ़ तो नहीं बढ़ती? नहीं राजा देव, वो आकाश गंगा में ही तैरती रहती है। वो सुरंग कितनी मोटी है? देवराज चौहान ने सोच भरे सर में कहा, काफ़ी मोटी है। सुरंग के मुँह में एक साथ पाँच सात पोपा प्रवेश कर सकते हैं। आकाश गंगा रहस्यों से भरी पड़ी है। देवराज चौहान क्या उठा, ऐसा ही है। एक जगह गैस के सतरंगी छल्ले घूमते नजर आते हैं जो कि काफ़ी बड़े बड़े हैं। जमरा का कहना है कि उन छल्लों से बचकर रहा जाए। जमरा ये भी कहता है कि उन छल्लों में ऐसी गैस है जो कि पत्थर को भी पिघला दे। वो काफ़ी ढेर सारे छल्ले हैं, मोटे और बड़े बड़े। जमरा ने पोपा की उड़ान के दौरान कुछ पत्थरों को छल्लों में फंसते देखा और उन्हें पानी की तरह पिघलते और बूंदों के रूप में नीचे गिरते देखा था। देवराज चौहान ने गंभीरता से सिर हिलाकर कहा, ऐसे गैसों से भरे छल्ले सदूर से आ टकराएँ तो सदूर को भारी नुकसान हो सकता है, परंतु वो कभी भी सदूर की दिशा में भटकते हुए नहीं आए। वो आकाश गंगा में ही मंडराते रहते हैं। जमरा अक्सर पोपा पर सवार होकर कई बार उन छल्लों की स्थिति देखने के लिए जाता रहता है, किलोरा ने बताया। सदूर से कितनी दूर है वो छल्ले? काफ़ी दूर है। उन तक पहुँचने के लिए तेज़ रफ्तार पोपा का दो दिन का सफ़र करना पड़ता है। फिर तो हमारा सदूर उनसे काफ़ी दूर है। वो सदूर तक आसानी से नहीं पहुँचने वाले, देवराज चौहान बोला। इसी तरह एक बहुत बड़ा सफ़ेद सितारों जैसा झुंड आकाश गंगा में तैरता नजर आ जाता है, जैसे लाखों सितारे एक ही जगह इकट्ठे हो गए। वो अपने आप में गोल गोल घूमता रहता है, देखने में अद्भुत है। जमरा कई बार उनके पास तक जा चुका है, परंतु सितारों के झुंड का रहस्य नहीं समझ सका कि वो क्या हो सकता है।
सदूर से सितारों का झुंड कित, कितनी दूर है? देवराज चौहान ने पूछा। पोपा से एक दिन का सफ़र है। सदूर पर पहुंचकर मैं इन चीज़ों के बारे में पता करूँगा, देवराज चौहान ने पेट और कुर्सी पर बंधी बेल्ट खोलते हुए कहा। आकाश गंगा में और भी बहुत अजीब सी चीज़ें हैं जो हमारी समझ में नहीं आ रही। देवराज चौहान कुर्सी से उठते हुए बोला, जमरा के साथ उन चीज़ों को देखने जाऊँगा, उसके बाद ही उनके बारे में कोई विचार कायम हो सकेगा। अब तुम पोपा को संभालो, मैं अपने कमरे में जा रहा हूँ। ज़रूरी नहीं कि पोपा के चालक कक्ष में कोई मौजूद हो। दिशा निर्धारित करके हम चालक कक्ष को अकेला छोड़ सकते हैं। मैंने ऐसा सिस्टम तो नहीं बनाया था, देवराज चौहान के होंठ सिकड़े। ये सिस्टम जमरा के, जमरा ने बाद में तैयार किया। नहीं, ये सिस्टम जमरा के बाद मैंने तैयार किया, जब उसने पोपा की उड़ान के दौरान ज़रूरत महसूस की। देवराज चौहान मुस्कुराया और चालक कक्ष से बाहर निकलकर आगे बढ़ गया। कुछ रास्तों को पार करने के बाद वो एक कमरे में पहुंचा जहां रानी ताशा के सारे आदमी कमरे की दीवारों में फिक्स कर रखी बेल्टों में जकड़े खड़े थे। कुल बीस बाईस संख्या थी उनकी। बेल्टों को बांधने की ज़रूरत नहीं रही, देवराज चौहान बोला, और जाकर सबसे यह बात कह दो कि वो अब पोपा में घूम फिर सकते हैं, अपने कार्य कर सकते हैं। धरा एक छोटे से केबिन में फर्श के साथ फिक्स कुर्सी पर बैठी थी, बेल्ट बांध रखी थी। सामने एक सिंगल बेड बिछा हुआ था, उसके पास ही अटैच बाथरूम का दरवाज़ा था। रह रहकर धरा मुस्कुराने लगती थी। उसका निचला होठ टेढ़ा हो जाता और आंखों में चमक भर जाती थी। कभी कभी वो सिर को दाएं बाएं हिलाने लगती थी। जब पोपा हिलना शुरू हुआ, उसमें कंपन उभरा तो वह हंस पड़ी थी। बच्चों की तरह खुश होकर कह उठी, लगता है पोपा चल पड़ा है खुमरी, तेरा काम बन गया। कई बार पोपा हिला तो कई बार स्थिर हुआ। पता नहीं चला भी है या वहीं का वहीं खड़ा है, धरा ने बेचैनी से कहा। यहाँ खिड़की भी तो है, नहीं है कि बाहर देख सकूं। फिर जब पोपा जोरों से थरथराया और बाद में टेढ़ा होकर सीधा हुआ तो धरा कह उठी, ये पोपा की सैर भी अजीब है, कुछ पता ही नहीं चल रहा। कभी हिलता है तो कभी खड़ा हो जाता है। पर तू क्यों चिंता करती है खुमरी, तेरी ताकतों ने कहा तो है कि सदूर पर जा पहुंचेगी। कुछ देर और बीत गई। मैं कब तक इस तरह बंधी बैठी रहूंगी, ये तो खुमरी के लिए सज़ा ही सज़ा ही हो गई। फिर वो वक्त भी आया जब रानी ताशा का आदमी दरवाज़ा खोलकर भीतर प्रवेश हुआ। धरा सामान्य देखने लगी। सब ठीक है, वो बोला। पोपा आसमान में पहुंच गया है। मैं मैं कुर्सी से उठ सकती हूँ? धरा बोली। हाँ। धरा उसी पर बेल्ट खोलते कह उठी, पोपा आसमान में पहुंच गया है, उससे भी ऊपर पृथ्वी ग्रह से बाहर निकल चुका है, वो जाने को हुआ। लेकिन पोपा की मंजिल कहाँ है? तुम नहीं जानती? हम वापस अपने सदूर ग्रह पर जा रहे हैं, वो बोला। अपने सदूर ग्रह? धरा मुस्कुराई। निचला होठ टेढ़ा हो गया। कब तक पहुंच जाएंगे सदूर ग्रह? दस दिन लगेंगे। दस दिन? बस? मैंने तो सैकड़ों वर्षों का इंतज़ार किया है, दस दिन तो चुटकी में बीत जाएंगे, धरा खुशी से कह उठी। वो आदमी बाहर निकल गया। धरा के चेहरे पर तेज चमक फैल गई। निचला होठ टेढ़ा हुआ, वो हल्का सा ठहाका लगा उठी। चल खुमरी सदूर पर, बहुत मज़ा आएगा वहाँ। शाम का वक्त भी खत्म होता जा रहा है, तेरी ताकतें फिर से जीवित हो जाएंगी।
पाँच सौ साल के बाद सदूर पर जाना कैसा लगेगा? बहुत अच्छा लगेगा। मेरा वक्त वापस लौट आएगा, लेकिन उससे पहले मुझे बहुत काम करने होंगे। मेरी ताकतों को ऊर्जा मिलती रहे, इसके लिए बर्तन में पानी भरकर मंत्र पढ़ना है। फिर बर्तन को सुरक्षित रखना और इस बात का भी ध्यान रखना है कि बर्तन का पानी सूखे नहीं। उसमें मंत्र वाला पानी डालते रहना होगा। अभी तो तूने भी वहाँ पर जीवित होना है। पाँच सौ साल बाद भी तू वैसी सुंदर दिखेगी या नहीं? कहीं तेरा हाल ख़राब तो नहीं हो गया होगा? दोलाम ने तो कहा था कि बढ़िया रसायनों का इस्तेमाल करेगा। शरीर में ज़रा भी अंतर नहीं पड़ेगा पाँच सौ सालों में। मुझे तो अपनी वही सुंदरता चाहिए। अगर मेरी सुंदरता में ज़रा भी फ़र्क पड़ा तो दोलाम को बहुत भयानक सज़ा दूँगी। वो खुम्बरी क्या जो सुंदर ना हो। मेरी फ़ौज के आधे लोग तो मेरी सुंदरता से प्रभावित होकर ही मेरा साथ दे रहे थे। ये तो मेरा घातक हथियार है, सुंदर होना। वाह खुम्बरी वाह, तेरा भी जवाब नहीं। पर टुमरा ज़रूर कुछ करेगा। वो चुप बैठने वाला नहीं। क्या पता उसे भनक लग गई होगी खुम्बरी वापस आ रही है। वो कहीं छिपा बैठा होगा, पर उसकी शक्तियाँ उसे सब खबर दे रही होंगी। अब मैं पहले वाली गलती नहीं करूँगी। वैसे भी मेरी ताकतें अब जब ऊर्जा पाएँगी तो वही वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर हो जाएँगी। डुमरा को तो खुमरी मसल कर रख देगी इस बार। धरा की आँखों और चेहरों पर बहुत ही खतरनाक चमक लहरा रही थी। निचला होठ टेढ़ा हो चुका था। देवराज चौहान ने पोपा की ऊपरी मंजिल के उस कमरे में प्रवेश किया तो मुस्कुरा पड़ा। रानी ताशा कुर्सी पर बेल्ट बांधे बैठी थी। वो भी मोहक अंदाज में मुस्कुरा पड़ी। ताशा, देवराज चौहान आगे बढ़ा और रानी ताशा की बेल्ट खोल दी। रानी ताशा उठी और देवराज चौहान से लिपट गई। मेरे देव। ताशा, देवराज चौहान ने उसे बाहों में भींच लिया। पोपा तुमने चलाया देव? रानी ताशा उसकी छाती पर चूमते कह उठी। हाँ ताशा, बहुत मज़ा आया पोपा चलाने में। ओ मेरे देव, तुम नहीं जानते मुझे कितनी खुशी हो रही है। रानी ताशा का सर थरथरा उठा। मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा कि मैं अपने देव के साथ वापस सदूर पर जा रही हूँ। तुम्हें इस बात का भरोसा है ना देव? हाँ ताशा, मुझे पूरा भरोसा है कि हम सब एक साथ वापस सदूर पर वापस जा रहे हैं। देवराज चौहान ताशा को बाहों में दबाए हुए था। रानी ताशा ने सिर उठाकर देवराज चौहान को देखा। रानी ताशा की आँखें गीली थी। ये क्या ताशा, तुम्हारी आँखों में आँसू? खुशी के आँसू, अपने देव को वापस पा लेने के आँसू हैं। हम हम उसी जंगल में उसी पेड़ के नीचे जाकर बैठेंगे। हाँ ताशा, तुम्हारी गोद में मेरा सिर होगा और तुम मेरे बाल सहला रही होगी। कितना सुखद आनंद का वक्त होगा वो। मैंने बहुत दुख देखे हैं। देवराज चौहान ने ताशा के गाल चूमे। जानते हो देव, मेरे लिए सबसे बड़ा दुख क्या था? क्या? तुम्हारा साथ छूट जाना। मैं तो पागल हो गई थी तुम्हारे बिना। उस किले में मेरा दम घुटता था। किले के हर रास्ते पर, हर मोड़ पर मैं तुम्हें ढूंढा करती थी। चलते समय मुझे ऐसा लगा करता था जैसे तुम आने वाले मोड़ से अचानक प्रकट हो जाओगे और दौड़कर मुझे बाहों में भर लोगे। तुम्हें देखने को मैं तरसा करती थी। रानी ताशा की आँखों में आँसू आ गए। तुम्हें तो याद भी नहीं कि हम कैसे, किस वजह से जुदा हुए थे। जुदाई की बातें मत करो। मैं तुम्हें ज़रूर बताऊँगी देव, मेरे दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। पहले मैं सोचती थी कि तुम्हें नहीं बताऊँगी। महापंडित से कहकर तुम्हारे दिमाग को वो हिस्सा साफ करा दूँगी जहाँ सदूर के उस जन्म की बुरी घटना दर्ज है। पर मैं तुम्हारे साथ धोखा नहीं कर सकती। मैं तुम्हें प्यार करती हूँ, तुम्हें दिल से चाहती हूँ। तो मैं बताऊँगी कि हम कैसे जुदा हो गए थे। सब मेरा ही कसूर था, मेरी ही गलती थी। पता नहीं वो सब मेरे से कैसे हो गया। मैं मैं कुछ भी समझ नहीं पाई।
तुम मुझे मिल गई ताशा, और कुछ भी नहीं चाहिए मुझे। पर मैं अपने दिल का बोझ ज़रूर हल्का करूँगी, उस मनुष्य शाम की बात बताकर। किले में तुम्हारी गोद में सिर रखकर सब कुछ कह दूँगी। बुरा लगे तो उसी पल अपनी ताशा का गला दबा देना और ऐसा मत कहो। देवराज चौहान के होठों से निकला, बुरे शब्द मत बोलो। दोनों एक दूसरे को जकड़े खड़े रहे। देव, पोपा को और तेज चलाओ, मैं जल्द से जल्द सदूर पर पहुंचकर खुशियाँ मनाना चाहती हूँ। पोपा अपनी रफ्तार पर ही जा रहा है ताशा, देवराज चौहान ने प्यार भरे स्वर में कहा। पृथ्वी पर तुमने कभी भी मुझे याद नहीं किया, मुझे तुम्हारा ख्याल भी नहीं था, तो याद कैसे करता? मैं तो सदूर के उस जन्म को ही भूल बैठा था। ये तो तुम पृथ्वी पर आई तो मुझे सदूर की याद आनी शुरू हुई। जब तुम्हारी याद आई तो मैं नहीं रुक सका तुम्हारे पास आने को। रानी ताशा सिर उठाकर नीली आंखों से देवराज चौहान को देखने लगी। देवराज चौहान ने उसे देखकर उसके सिर पर हाथ फेरा। तुम कितने अच्छे हो देव, मुझसे ज़्यादा अच्छी तुम हो। देवराज चौहान मुस्कुरा पड़ा। झूठ, तुम ज़्यादा अच्छे हो, ताशा प्यार में नाराज़गी दिखाकर बोली। देवराज चौहान खिलखिलाकर हंस पड़ा, फिर टकटकी बांधकर ताशा को देखने लगा। तुम फिर मुझे इस तरह देखकर तंग करने लगे। ताशा ने मुंह फुलाया, फिर खुद ही हंस पड़ी। अगले ही पल आंखों में आंसू चमक उठे। मुझे डर लगने लगा है कि कहीं तुम फिर से मेरे कहीं तुम फिर से मेरे से दूर ना हो जाओ। अब ऐसा कभी नहीं होगा ताशा। देवराज चौहान ने रानी ताशा को सख्ती से अपनी बाहों में भींच लिया।